तो welcome back everyone, my name is Sayan Ghosh. चलिए शुरू करते हैं आज का एनालिसिस, जहाँ पे स्टडी करने वाले कि नेक्स्ट वीक के लिए ऐसे कौन से स्टॉक हैं जिनको अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हैं। साथ ही साथ ये भी डिस्कस करेंगे कि nifty कैसा मोमेंटम कर रहा है, nifty के ऊपर क्या चांसेस हैं अभी मोमेंटम के, कौन सा ऐसा लेवल है जिसको ब्रेक करने के बाद nifty मेजर कोई वन साइड डायरेक्शन दे सकता है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ देखने वाले हैं कि इस वीक में कौन से स्टॉक हैं और पिछले वीक वाले स्टॉक ने कैसा मोमेंटम किया, पूरा डिटेल डिस्कशन करेंगे, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। तो हर बार की तरह अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं विथ nifty एनालिसिस। तो देख सकते हैं nifty का चार्ट ओपन किया है। तो अगर nifty को यहाँ पे डिटेल में एनालिसिस किया जाए, आ, साथ ही साथ मैंने यहाँ पे कुछ इंडिकेटर प्लेस किया हुआ है। तो अगर इंडिकेटर का बात करें, यहाँ पे मुझे एक इंडिकेटर दिख रहा है that is twenty E M A, twenty in E M A in daily time frame. तो देख सकते हैं मार्केट हर बार कोशिश कर रहा था कि ट्वेंटी ई एम ए सपोर्ट लूँ, यहाँ पे इसको माना नहीं, बट अगेन जब नीचे आया तो इसने फिफ्टी ई एम ए सपोर्ट ले लिया, फिफ्टी ई एम ए में। फिर अगेन ये ट्वेंटी ई एम ए के सपोर्ट लेके फिर ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। साथ ही साथ देख सकते हैं कि लास्ट कैंडल जो फॉर्मेशन हुआ है, this is a hammer candle, but इसने एक डाउन, इतना भी डीप डाउन ट्रेंड नहीं है, एक रेड कलर कैंडल के बाद ही दिया है, फिर भी एक ट्वेंटी ई एम ए के ऊपर आया है। It is a slight positive indication कि शायद से मार्केट ऊपर जा सकता है, बट हमें तो प्राइस एक्शन के हिसाब से जाना है। तो एज पर प्राइस एक्शन हम प्रॉपर वेट करेंगे कि मार्केट ये रेजिस्टेंस ब्रेक करे। रेजिस्टेंस कौन सा है? 22,120 से 130 लेवल का रेजिस्टेंस है। अगर हमने देखा कि इसके ऊपर ब्रेक करके जाता है तो nifty बहुत अच्छा बुलिशनेस में जा सकता है। बट यहाँ पे जो मेजर सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल मुझे दिख रहा है, और इसको ये पूरा nifty एनालिसिस हमने अपने बंगाली यूट्यूब चैनल में भी किया है। अगर शायद इसका वीडियो थोड़ी देर पहले पोस्ट हुआ होगा या थोड़ी देर बाद पोस्ट होने वाला है, तो वो वीडियो अगर आप बंगाली हो तो ज़रूर देख लेना। इसका लिंक आपको मिल सकता है हमारे मेन चैनल में, INVESMATE करके आप सर्च करोगे यूट्यूब में तो वहाँ आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या एनालिसिस किया था वो बताता हूँ। तो मेजर एक रेजिस्टेंस लेवल मुझे यहाँ दिख रहा है, दैट इज अराउंड 22,120 के आसपास। मेजर एक सपोर्ट लेवल मुझे दिख रहा है, दैट इज 21,470 के आसपास। तो अगर मार्केट एक दो दिन के अंदर इस लेवल के नीचे आता है तो पॉसिबल है कि ये लेवल टच कर सकता है, और अगर 50 EMA के नीचे आ गया तो बहुत अच्छा फॉल भी देखने को मिलेगा। अभी बेरिशनेस मैं यहाँ पे क्यों दिखा रहा हूँ, ध्यान से देखना। यहाँ पे जो आरएसआई बना रखा है, यहाँ पे आरएसआई प्लॉट किया हुआ है, RSI in daily time frame 55 के आसपास चल रहा है। This is a slight negative indication. मैं एकदम स्ट्रॉन्ग बुलिश नहीं बोल सकता इसको, एक्चुअली आर एस आई जब 50 के आसपास रहता है और इसका ट्रेंड देखो, ट्रेंड इसका नॉर्मल है, कोई बुलिश ट्रेंड भी नहीं है, एकदम फ्लैट में यहाँ पे अटका हुआ है। तो this is a slight indication कि मार्केट शायद से और थोड़ा साइडवेज जा सकता है, नहीं तो बियरिश हो सकता है। बुलिशनेस का साइन अभी तक यहाँ पे नहीं आया, ठीक है। तो हम वेट करेंगे कि nifty अगर अपना हाई ब्रेक करता है तो डेफिनेटली nifty इंक्लूडिंग कुछ जो स्टॉक है nifty 50 वाले, वहाँ पे कुछ अच्छा बुलिश मोमेंटम मिल सकता है, राइट। चलो अब कुछ स्टॉक देख लेते हैं जो हमने लास्ट वीक में डिस्कशन किया और आज उनका हिसाब किताब देख लेंगे उन्होंने कैसा मोमेंटम किया। तो सबसे पहला स्टॉक था, यहाँ देख सकते हैं, आई थिंक लास्ट वीक में चार स्टॉक हमने डिस्कस किया था। तो सबसे पहला स्टॉक जो था that was Elgi equipment. Monday, this candle was a Monday candle. Tuesday को हमने देखा कि मार्केट ठीक नीचे आके ऑलमोस्ट सपोर्ट लेके ठीक ऊपर भागा है। तो कहीं ना कहीं डिस्कस हमने किया था कि मार्केट अगर थोड़ा सा नीचे आए फिर हाई ब्रेक करे, एक पॉसिबल मूव हो सकता है। यहीं से अगर हम परसेंटेज फाइंड करते हैं कितना परसेंटेज मार्केट ने मूव किया है इस ब्रेकआउट के बाद, तो ऑलमोस्ट यहाँ पे टेन परसेंटेज का मूव मिला है। तो आप लोग मुझे कमेंट में बताना कि इस पर्टिकुलर स्टॉक ने आपने कोई पोजीशन बनाया कि नहीं बनाया, आपका एनालिसिस यहाँ मैच किया कि नहीं किया और कितना परसेंटेज गेन आपने किया, ठीक है। अगला स्टॉक देखेंगे that was M F S L. यहाँ पे कुछ इंटरेस्टिंग था, हमने देखा था वीकली टाइम फ्रेम में, yes, in weekly time frame market एकदम सपोर्ट के आसपास है। डेली टाइम फ्रेम में हम वीकली में एक और चीज़ देखा था, that was a fighting candle. यहाँ पे एकदम फाइटिंग चल रहा था बायर सेलर के बीच में। तो ये भी डिस्कस था कि इसका हाई के ऊपर अगर मार्केट जाता है 907 के ऊपर या 905 के ऊपर एक बुलिश मोमेंटम देख सकता है। वहीं पे हमने डेली टाइम फ्रेम में देखा कि मार्केट एक साइडवेज जोन में था। देखो एकदम ट्यूसडे वाला कैंडल, एकदम यहाँ भी ट्यूसडे वाला कैंडल था जिसने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया और आफ्टर ब्रेकआउट अगर हमने ब्रेकआउट में कोई एंट्री लिया होता, तो मैं क्लोजिंग यहाँ पे कंसिडर कर रहा हूँ, हाई कंसिडर नहीं कर रहा। क्लोजिंग वाइज इसका जो आर ओ आई जनरेट हुआ that was approx nine percentage, तो इसने बहुत अच्छा मोमेंटम दिया है। I D F C first bank जो हमारा थर्ड नंबर स्टॉक था, इसने अपना हाई ब्रेक किया नहीं, मतलब 80, हमने डिस्कस यही किया था कि 87 88 के ऊपर जाए तब जाके कोई बुलिश मोमेंटम मिल सकता है, बट नहीं हुआ, ये ऊपर जा ही नहीं पाया, वापस ही नीचे आ गया। तो अभी तक फिलहाल इसको अभी भी वॉच लिस्ट में ही रखने वाले हैं। जब तक ये 86 या 87 के ऊपर नहीं जाता, नो एंट्री नो इन, मतलब कोई एक्शन यहाँ पे नहीं लेना है यहाँ पे, फाइन। चलो अगला स्टॉक, अगला स्टॉक है यहाँ पे सिंजिन। सिंजिन को हमने कब स्टडी किया था इसका हम देखेंगे ट्यूसडे। ओके, तो ट्यूसडे को हमने स्टडी किया, मतलब यहाँ पे था उस दिन जब हमने स्टडी किया था, तो ट्यूसडे को अच्छा खासा मोमेंटम मिला। अगर हमने यहाँ पे एंट्री लिया होता तो मार्केट ऊपर तो गया ही नहीं, उल्टा नीचे आ गया। कितना परसेंटेज नीचे आ चुका है? ओनली सिक्स परसेंटेज। तो फिलहाल देखो, मैंने पहले भी डिस्कस किया था, मुझे कई लोगों ने पूछा भी, हमारे स्टूडेंट में पूछ रहे थे सर मैंने तो सिंजिन में एंट्री कर लिया, अब क्या करूं। देखो जब भी किसी स्टॉक में आप एंट्री कर रहे हो आपका तो एक एसएल बैठाना ही पड़ेगा। तो हमने डिस्कस पहले ही कर रखा था, अगर यहाँ पे कोई एंट्री मिलता है आपको अराउंड इस लेवल के आसपास एसएल बैठाना ही पड़ेगा।
तो अभी तक वो मेंटेन है। सिंजिन अभी भी कोशिश कर रहा है अपसाइड जाने का। अगर हमने देखा कि एक दो दिन के अंदर ये स्लो के नीचे आता है, ठीक है, इस लो के नीचे आता है, तो आप यहाँ पे अपना स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हो। यहाँ पे अगर मैं ई एम ए प्लॉट करता हूँ, यहाँ पे हम जो ई एम ए देख रहे थे that was twenty twenty E M A का रेंज था, फाइन। तो ई एम ए वाइज देखो एकदम ये रिबन के आसपास ही है, ट्वेंटी ई एम ए का जो रिबन है उसी के आसपास है। तो जब तक इस ट्वेंटी ई एम ए के रिबन के नीचे ही सस्टेन नहीं करता तब तक हम यहाँ से एग्जिट नहीं करना है। चांसेस आर there शायद से फिल अपसाइड ही जा सकता है, ठीक है। तो इसका अगेन वेट एंड वॉच करेंगे पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर, देखते हैं क्या होता है। तो ये कुछ स्टॉक थे लास्ट वीक के। अब इस वीक के कौन से स्टॉक हैं उनके बारे में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला स्टॉक यहाँ पे जो डिस्कस कर रहे हैं that is Ambuja cement. Ambuja cement को एक बार वीकली टाइम फ्रेम में देखते हैं। मैं यहाँ पे इस ई एम ए को, हाँ ई एम ए चलो प्लॉट है, प्लॉट रहने दो। यहाँ पे देख सकते हैं अंबुजा सीमेंट में मार्केट ऑलमोस्ट एक राउंडिंग बॉटम बना रहा है, एक राउंडिंग बॉटम। पिछले बार यहाँ पे दो तीन बार रेजिस्टेंस बनाया गया था, बट ऐसा नहीं है कि यहाँ पे मार्केट एक शॉट में ऊपर आ रहा है। देखो कितने मुश्किल से, कितना मेहनत करके मार्केट ऊपर जा रहा है। तो चांसेस आर देयर कि अगर ये अपना हाई ब्रेक करता है दैट इज अराउंड 600 लेवल, तो बहुत अच्छा मोमेंटम फर्दर अपसाइड मिल सकता है। बट कीप इन माइंड ये सीमेंट सेक्टर का स्टॉक है, सीमेंट सेक्टर साइक्लिक स्टॉक होते हैं, तो आपको यहाँ पे प्राइस एक्शन वाइज खेलना है, बिगर टारगेट का एक्सपेक्टेशन नहीं करना है। अगर आप प्रॉपर स्विंग ट्रेडर हो तो आपके रिस्क के हिसाब से अगर आपको टारगेट मिल रहा है वन इस टू वन या वन इस टू टू का, तो प्लीज एग्जिट करना मत भूलना, ठीक है। चलो अब आते हैं डेली टाइम फ्रेम में, देखते हैं ये क्या परफॉर्म कर रहा है। देखो डेली टाइम फ्रेम में यहाँ पे मैंने ट्वेंटी एम ए बैठा रखा है, तो ट्वेंटी एम ए में एग्जैक्ट इसने सपोर्ट लेके अच्छा खासा मोमेंटम दिया है। अगेन ये कंसोलिडेट फेज में है, तो हमें चेक करना है कि एक दो दिन के अंदर ये अपना हाई ब्रेक करता है कि नहीं करता। हाई है इसका ऑलमोस्ट 586 या 590 के आसपास। तो अगर कोई भी स्ट्रॉन्ग कैंडल, कोई भी स्ट्रॉन्ग कैंडल इस हाई के ऊपर ब्रेक करता है और अच्छा खासा वॉल्यूम जनरेट होता है, तो चांसेस आर देयर ये अपना अप ट्रेंड कंटिन्यू करेगा, तो हम फिर इसको वॉच लिस्ट में जरूर रखेंगे, राइट। तो इसमें वेट एंड वॉच करना है। 590 का लेवल अगर 590 के ऊपर सस्टेन किया तो डेफिनेटली यहाँ पे एक बुलिश अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। अगेन यहाँ पे मैं हर बार की तरह डिस्कस करना चाहूँगा, प्लीज़ किसी भी स्टॉक को ऐसा रिकमेंडेशन ट्रीट ना करो, क्योंकि यहाँ आपको भी एनालिसिस करना है। अब मैं स्टॉक बता रहा हूँ, INVESMATE आपको स्टॉक बता रहा है, इसका मतलब एकदम भी नहीं कि वहाँ जाके बाय करना है, आपको भी एनालिसिस करना है। देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि हम भी गलत हो सकते हैं, तो हमारी गलती वजह से आप लॉस मत करो, प्लीज़ अपना भी एनालिसिस करो। हमारा भी लॉस होता है, हम भी अपना एनालिसिस करते हैं, बट एक छोटा सा पॉइंट, एक लर्निंग आपको मेंटेन करना चाहिए, दैट इज जब भी कोई स्टॉक हमारे एनालिसिस हिसाब से नहीं जा रहा, हमारे रिवर्स चले जा रहा है, तो प्लीज़ वहाँ पे स्टॉप लॉस मेंटेन करके एग्जिट करना सीखो।
अगर मार्केट आपके डायरेक्शन में जा रहा है तो स्टॉप लॉस ट्रेल करना सीखो, और अगर अपोजिट जा रहा है तो स्टॉप लॉस में एग्जिट करना सीखो। अगर ये नहीं कर पाते तो ट्रेडिंग बहुत मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहला स्टॉक जो हमने देखा दैट इज अंबुजा सीमेंट। अब नेक्स्ट स्टॉक देखने वाले, नेक्स्ट स्टॉक यहाँ पे है। अब ये भी मुझे लग रहा है शायद से अच्छा मोमेंटम दे, बट टाइम लगा के देगा। इंस्टेंट कोई ब्रेकआउट यहाँ पे नहीं आएगा क्योंकि ब्रेकआउट के लिए मैंने कंसिडर किया है। ग्रासिम इंडस्ट्री का यहाँ पे हम चार्ट देख रहे हैं डेली टाइम फ्रेम में। देखो यहाँ पे कंटिन्यू सपोर्ट मार रहा है, जितने बार यहाँ आया जितने बार मार्केट ने रिवर्स मारा है। और यहाँ पे ऑलमोस्ट इस लो से, यहाँ पे देखेंगे इस लो से ऑलमोस्ट फाइव परसेंटेज का मूव इसने अपसाइड दिया है। इट्स नॉट नेसेसरी कि मंडे के बाद ही आराम से मूव आ जाए, वेट एंड वॉच हो सकता है। हमें फर्दर वेट करना है कि प्रॉपरली ये पर्टिकुलर स्टॉक 2190 या 2200, 2190 या 2200 के ऊपर अगर प्रॉपरली डेली टाइम फ्रेम में सस्टेन करता है, फर्दर कोई बुलिश पैटर्न बनाता है, तो डेफिनेटली यहाँ पे एक बुलिश अपॉर्चुनिटी हमें देखने को मिल सकता है। साथ ही साथ आपको वॉल्यूम कंफर्मेशन लेना है, ये मैं कंफर्मेशन आपको लेना ही है। अच्छा, यहाँ पे ट्वेंटी में बैठा रखा है, चांसेस आर देयर कि अगर मार्केट टाइम पास करता करता आए ट्वेंटी एम ए सपोर्ट ले, अगर भागता है अपसाइड तो आपको पता है आपको क्या करना है। तो इस पर्टिकुलर स्टॉक को हम अपने वॉच लिस्ट में जरूर रख रहे हैं। अच्छा, एक और पॉइंट, कब हमें पता चले कि ये पैटर्न फेल हो रहा है, कब हमें पता चले कि ये पर्टिकुलर स्टॉक बुलिश मोमेंटम शायद से ना दे। देखो एकदम सिंपल है, आप इस पूरे कैंडल का जो ग्रीन कलर कैंडल आया इस कैंडल का 50% मार्क करो, पूरा 50%। अगर कोई भी डेली टाइम फ्रेम का कैंडल इस 50% के नीचे क्लोजिंग देता है, ठीक है, इसके नीचे क्लोज देता है, दैट इज फर्स्ट इंडिकेशन कि फेल हो सकता है ये स्टॉक। और अगर कोई भी कैंडल फर्दर नीचे इस लो के नीचे क्लोज देता है, अगला कोई कैंडल, देन ये पकड़ लो कि ब्रेकआउट एग्जैक्ट फेल हो रहा है, इससे एग्जिट करना बेटर है, ठीक है। आई होप समझ आया। चलो आगे बढ़ते हैं। तो सब ये सेकंड नंबर स्टॉक हमने देखा 2200 के ऊपर एक बुलिश मोमेंटम हो सकता है। आप अपने हिसाब से अगर आप स्मार्ट हो तो आपको पता है कहाँ स्टॉप लॉस मेंटेन करना है यहाँ पे अगर एंट्री बनाते हो तो। नेक्स्ट स्टॉक यहाँ पे जो डिस्कस कर रहे हैं दैट इज UBL, ये यूनाइटेड ब्रीवरीज लिमिटेड। तो इसको डेली टाइम फ्रेम के साथ वीकली टाइम फ्रेम में देखेंगे, वो वीकली टाइम फ्रेम में आते हैं। देखो वीकली टाइम फ्रेम में इसने कुछ दिन पहले या कुछ वीक पहले ये एक रेजिस्टेंस लेवल ब्रेकआउट किया, ब्रेकआउट करके वापस यहीं पे सपोर्ट लेने आ रहा है। साथ ही साथ देखो ट्वेंटी एम ए के आसपास ये है। तो अगर वीकली टाइम फ्रेम में तो अगर वीकली टाइम फ्रेम में मुझे यहाँ पे कोई भी ग्रीन कलर कैंडल मिलता है और इस हाई के ऊपर क्लोजिंग देता है तो चांसेस आर देयर यहाँ से एक बुलिश मोमेंटम आ सकता है। देखो ये ये एकदम नॉर्मल प्राइस एक्शन है, this is a common price action. तो जिस जब भी इस टाइप का प्राइस एक्शन मिलता है चांसेस आर देयर कि अपना ट्रेंड कंटिन्यू करता है। तो ऑब्जर्वेशन में रखेंगे, इस स्टॉक को जरूर अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हैं। वापस आते हैं डेली टाइम फ्रेम, यहाँ पे क्या ऑब्जर्व करना है, यहाँ पे आप लोग मुझे कमेंट में बताना कि इतने अच्छे बुलिश मोमेंटम के बाद, इतने अच्छे बुलिश मोमेंटम के बाद यहाँ पे कोई पैटर्न बनता हुआ दिख रहा है कि नहीं।
कौन सा पैटर्न है ये बहुत बार मैंने डिस्कस किया हमारे यूट्यूब चैनल में। कभी nifty में मिलता है, कभी bank nifty में मिलता है, कभी ये बीरिश फॉर्म में मिलता है। तो डिस्कशन बहुत हुआ है, लास्ट वीक में तो हुआ ही हुआ है। तो मुझे अगेन बताना है कौन सा पैटर्न है। इवन आई थिंक हमने इसको एसबीआई में ऑब्जर्व किया था। हाँ, एसबीआई में ऑब्जर्व किया था, तो एसबीआई भी बहुत अच्छा मूव कर चुका है। मैं दिखाता हूँ आप लोगों को एसबीआई का मोमेंटम। वो इस वीक के लिए नहीं है क्योंकि एसबीआई ऑलरेडी मूव कर चुका है। ये देखो, इस पर्टिकुलर पैटर्न का नाम आपको जरूर पता होगा। हमने यहाँ पे ऑब्जर्व किया था, फिर मार्केट नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ पे सपोर्ट लेके अब देखो रॉकेट मूव दे चुका है। ऑलमोस्ट ये लास्ट तीन दिन के अंदर कितना परसेंटेज मूव किया देखते हैं। लास्ट तीन दिन के अंदर इसने ऑलमोस्ट टेन परसेंटेज का मूव किया। तो जब भी इस पैटर्न का फॉर्मेशन होता है तो मार्केट अपने अपना ट्रेंड मेंटेन करता है। अब देखते हैं जो हमारा स्टॉक था उस स्टॉक का क्या हाल हो सकता है, उसमें कौन सा लेवल हमें ख्याल करना है। देखो यहाँ पे हमें वेट एंड वॉच करना है नाइनटीन हंड्रेड लेवल का। तो अगर ये स्टॉक कुछ दिन के अंदर या एक दो वीक के अंदर नाइनटीन हंड्रेड के ऊपर जाता है तो बहुत अच्छा बुलिश मूव यहाँ पे मिल सकता है, सिमिलर टू एसबीआई। ठीक है, तो चलो आगे बढ़ते हैं। इस पर्टिकुलर स्टॉक को अभी हम रखते हैं वॉच लिस्ट में। अगर कोई मोमेंटम आता है इस पर्टिकुलर कैंडल के ऊपर क्लोजिंग देता है, मतलब इस लेवल के ऊपर कोई कैंडल क्लोज देता है, तो अगेन हमें वॉच लिस्ट में इसको रखना पड़ेगा। चांसेस आर देयर, जैसे मैंने बोला एसबीआई के टाइम मूवमेंट हो सकता है यहाँ पे। नेक्स्ट स्टॉक जो हमने वॉच लिस्ट में रखा हुआ है दैट इज भारत फॉर्ज। ठीक है, वीकली टाइम फ्रेम देखते हैं वीकली में क्या कर रहा है। देखो वीकली में ये ऑलरेडी एक बुलिश ट्रेंड में है। वीकली में अभी इसने प्रीवियस रेजिस्टेंस, हर रेजिस्टेंस ब्रेक कर रखा है। वीकली में देख सकते हो एकदम सपोर्ट लेके ऊपर भागा है, एक रेजिस्टेंस ब्रेकआउट है। अगर यहाँ पे हम वॉल्यूम चेक करें, वॉल्यूम वॉल्यूम हाँ वॉल्यूम भी यहाँ पे इंक्रीज हो रहा है, तो देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि फर्दर अपसाइड मूव कर सकता है एज पर टेक्निकल पैरामीटर। तो इसको हम वॉच लिस्ट में रख रहे हैं। डेली टाइम फ्रेम देखते हैं, कुछ इंटरेस्टिंग हो रखा है यहाँ पे। डेली टाइम फ्रेम में इसने अपना जो रेजिस्टेंस बनाया था यहीं पे आके टाइम पास किया और अगेन ब्रेकआउट दिया। इस कैंडल में वॉल्यूम भी बहुत अच्छा है, तो अगेन इसको हम वॉच लिस्ट में रखेंगे। भारत फॉर्ज को थर्टीन ट्वेंटी के ऊपर अगर ये स्टॉक हमें जाता हुआ मिलता है नेक्स्ट वीक में, पॉसिबल है फर्दर अपसाइड मूव कंटिन्यू करे, तो उस हिसाब से आप अपना ट्रेडिंग प्लान कर सकते हो। अगर हमें बहुत छोटा स्टॉप लॉस मेंटेन करना है तो इस लो के नीचे अपना स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हैं। अगर बिगर स्टॉप लॉस मेंटेन करना है तो ऑलमोस्ट इस लेवल के आसपास हम स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हैं। जो भी ट्रेड एंट्री आप ले रहे हो, इट इज़ रिक्वेस्टेड, जब भी आप कोई एंट्री लेते हो, स्विंग ट्रेडिंग हो या इंट्राडे ट्रेडिंग हो, मिनिमम वन इज टू वन आपका रिस्क टू रिवॉर्ड वहाँ पे मेंटेन होना चाहिए। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो अगला स्टॉक जो अपने वॉच लिस्ट में मेंटेन कर रहे हैं दैट इज ग्रेफाइट. ग्रेफाइट को हम यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम ऑब्जर्व करेंगे। देख सकते हैं ग्रेफाइट ऑलमोस्ट बहुत अच्छा बुलिश मोमेंटम दे चुका है। इसको वीकली टाइम फ्रेम में आते हैं और ईएमए का थोड़ा सा क्लोज करते हैं, ईएमए को थोड़ा क्लोज करते हैं तो प्राइस एक्शन अच्छा दिखेगा। ये देखिए बहुत अच्छा ब्रेकआउट हमें देखने को मिल रहा है, इसको मैं हटा देता हूँ। फाइन, रेजिस्टेंस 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 के आसपास मार्केट ने थोड़ा कंसोलिडेट किया, ब्रेकआउट आ रखा है। हाँ, कैंडल थोड़ा कंफ्यूजिंग है, अपसाइड से शैडो बहुत बड़ा है, बट वॉल्यूम बहुत इंटरेस्टिंग यहाँ पे आ रखा है। चांसेस आर देयर कि अपना ये 600 के ऊपर या अपने हाई के ऊपर अगर सस्टेन कर जाता है वीकली टाइम फ्रेम में तो बहुत अच्छा मूवमेंट अपसाइड कर सकता है। मुझे कमेंट बताना यहाँ पे कौन से टाइप का पैटर्न आप देख रहे हो, चार्ट पैटर्न वाइज यहाँ पे कौन सा पैटर्न देख रहा है, प्लीज मुझे कमेंट में जरूर बताना। तो अगेन आते हैं डेली टाइम फ्रेम में। तो डेली टाइम फ्रेम देखिए किसका पॉसिबिलिटी है। अब यहाँ पे मैं ट्वेंटी एम ए बैठाने की कोशिश करूँगा। यस, ये हमारा इंटरेस्टिंग पार्ट है। देखो resistance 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 breakout वापस नीचे आ रहा है। पॉसिबिलिटी है कि यहाँ आके मार्केट एक बुलिश मोमेंटम दे, तो वेट एंड वॉच करेंगे। ऑलमोस्ट अगर ये 600 या 610 के ऊपर सस्टेन करता है डेली टाइम फ्रेम में तो कोई फर्दर बुलिश मोमेंटम मिल सकता है। फिर अगर बुलिश मोमेंटम होता है, अगर आप कोई एंट्री बनाते हो तो आपको इस लेवल के नीचे एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना है। ये आपका स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस होगा। अगर थोड़ा सा दूर रखना है स्टॉप लॉस, थोड़ा इजी स्टॉप लॉस या बिगर स्टॉप लॉस रखना है तो ऑलमोस्ट इस कैंडल के नीचे स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हैं, दैट इज अराउंड 550 लेवल। ठीक है, तो इस पर्टिकुलर स्टॉक को हम अपने वॉच लिस्ट में रखेंगे। तो यहीं तक आज के हमारे कुछ Stocks थे जिनको हम अपने वॉच लिस्ट में रख रहे हैं। तो इट इज़ रिक्वेस्टेड आप भी अपने Stocks के बारे में बताइए, आप कौन से कौन से स्टॉक अपने वॉच लिस्ट में रख रहे हैं, आपको क्या लगता है इनमें से ऐसे कौन से स्टॉक हैं जो बहुत अच्छा मूव कर सकते हैं। ऑलरेडी हमने देखा कि last week out of 4 stock 2 stock ने मोमेंटम किया है, एक स्टॉक मूव करके एंट्री देके भी नीचे आ गया और एक स्टॉक ने तो एंट्री दिया ही नहीं। तो इस वीक में देखेंगे आउट ऑफ दिस स्टॉक कितने स्टॉक मूव करते हैं और आपको क्या लगता है कि कौन सा स्टॉक मूव कर सकता है, तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। फिर मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। Thank you very much.